हे एवरीवन, मेरा नाम Mohammed Nadeem है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel knowyourcarwithmohammednadeem. So guys finally Grand Vitara आप देख सकते हो जो आ गया है नेक्सा में भी। सो बेसिकली ये सेम प्लेटफॉर्म पे जैसा आप सबको पता है टोयोटा के हाई राइडर के साथ, हाउएवर ये बहुत ज़बरदस्त इसमें चेंजेस किया हुआ है, मतलब ऐसा लग रहा नहीं है कि सेम गाड़ी है। अगर मैं इसके फ्रंट के डिफ्रेंसिएशन की बात करूँ तो आप देख सकते हो डीआरएल का डिज़ाइन पूरा अलग है। लाइक वेस अगर आप नीचे आएंगे तो हेडलैम्प आपको बम्पर पे मिल जाता है जैसा टोयोटा में भी है, बट इसका डिज़ाइन भी पूरा अलग है और ये भी एलईडी प्रोजेक्टर है। सिमिलरली आप फ्रंट में देखोगे तो इसमें क्रोम का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है और काफ़ी बोल्ड क्रोम ग्रिल यहाँ पे आपको देखने मिल जाती है। सिमिलरली नीचे भी अगर आप देखेंगे तो ग्लॉसी ब्लैक में आपको ग्रिल देखने मिल जाता है। रियर, अ, बम्पर में नीचे भी अगर आप अंडर रन की बात करोगे तो ब्रश्ड सिल्वर में बहुत अच्छा सिल्वर एसेंट देखने मिल रहा है जो अगेन फ्रंट को बहुत स्पोर्टी और एग्रेसिव बना रहा है। साइड प्रोफाइल भी देखोगे तो गाड़ी काफ़ी मस्कुलिन दिख रहा है, बड़ा दिख रहा है। एंड इसमें भी आप देख सकते हैं 17 इंच का dual tone alloy wheels with Suzuki logo आपको यहाँ पे मिल जाता है। आप अगर व्हील आर्च भी देखेंगे तो व्हील आर्च में भी एक ब्लैकआउट दिया हुआ है जो अगेन बहुत स्पोर्टी अपील गाड़ी को साइड से भी दे रहा है। मिरर पे भी आप देख सकते हो टर्न इंडिकेटर्स वगैरह आ गए। रूफ पे भी अगर आप देखोगे तो ब्लैक कलर का रूफ रेल है, शार्क फिन एंटीना मिल जाता है और एक स्पोर्टी स्पॉइलर भी आपको मिल जाता है। जगह जगह पे सिल्वर एक्सेंट, क्रोम एक्सेंट, ये सारी चीज़ें देके अगेन लग्जरी कोशेंट को भी बहुत अच्छे से इसमें इम्प्रूव किया हुआ है। सो गाइस इंटीरियर भी देखोगे तो अगेन स्टीयरिंग वगैरह सेम मिल जाती है, but Suzuki logo, push start and stop button and brown and black का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन में आपको सीट कवर्स और पूरा अपहोल्स्ट्री मिल जाता है। अगेन जो कैबिन को भी बहुत लग्जीरियस बना रहा है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो म्यूजिक सिस्टम आपको यहाँ पे फ्लोटिंग टाइप मिल जाता है, automatic climate control AC, idle start stop का बटन और यहाँ पे व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल का भी बटन मिल जाता है। राइट साइड देखोगे स्टीयरिंग के तो 360 डिग्री व्यू कैमरे का भी बटन आपको देखने मिल जाता है। अगेन रियर भी आप देख सकते हो एक डिसेंट यहाँ पे आपको लेग स्पेस मिल जाएगा, armrest with cup holders मिल जाते हैं और जो सब लोगों की डिमांड थी आप रूफ में देखेंगे तो बड़े साइज का पैनारोमिक सनरूफ भी आपको देखने को मिल जाता है। और जगह जगह पे जैसे आप आर्मरेस्ट देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी ब्लैक लेदर ट्रिम, ये सारी चीज़ें डोर ट्रिम में भी आपको देखने मिल जाती है। बेबी सीट्स के लिए भी आपको यहाँ पे आइसोफिक्स माउंट्स भी मिल जाते हैं। रियर से भी अगर आप गाड़ी देखोगे तो यहाँ पे बहुत अच्छा बोल्ड क्रोम में ग्रैंड विटारा देखने को मिल जाता है। और ये जो हम लोग मॉडल देख रहे हैं ये फुल हाइब्रिड नहीं है, ये Smart Hybrid है, जैसा कि आप यहाँ पे बैच भी देख सकते हो। रियर बम्पर में भी बहुत अच्छा सिल्वर एक्सेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और जैसा फ्रंट से गाड़ी बहुत अच्छी स्पोर्टी लग रही है, रियर भी बहुत स्पोर्टी है। और ये चीज़ भी आप अगर देखेंगे तो दोनों टेल लैंप आपस में कनेक्टेड है, जो अगेन रियर को भी बहुत स्मार्ट लग्जरियस बना रहे हैं। सो होप ये गाड़ी आपको पसंद आई हो। आपको कुछ भी अगर डाउट है इसकी टेक्नोलॉजी रिलेटेड प्लीज़ कमेंट करिए, डेफिनेटली उसका भी मैं आंसर आपको दे दूंगा। Thank you so much.